दोस्तों अगर आप भी WordPress पे वेबसाइट्स बनाना चाहते हैं या आपको WordPress को इंस्टॉल करने में दिक्कत हो रही है तो ये वीडियो आपके लिए है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने सी पैनल पे आप WordPress को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों अगर आप नए हैं तो पहली बात आप हमारे चैनल को जाकर Subscribe कर लें, क्योंकि इसी तरह के आपको वीडियो आप, आपके पास टेक रिलेटेड मिलते रहेगा, आपको जो कि आगे के लिए हेल्पफुल रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बता दूं कि अगर जो भी WordPress इंस्टॉल्स होती है वो सी पैनल पे होती है, जहां पे आपकी वेबसाइट्स को होल्ड किया जाता है, जहां पे होस्ट किया जाता है। तो दोस्तों इस तरह की सी पैनल दिखती है, हर तरह का जो भी सी पैनल थोड़ी थोड़ी कुछ अलग हो सकती है। तो क्या करना है कि सी पैनल को खोल लेना है। सी पैनल के खोलने के बाद क्या करना है कि जो सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन सेक्शन होता है उस पर जाना है आपको। वहाँ पे एक WordPress की सेक्शंस मिल जाएगी जो इस तरह की आपको दिखेगी। ये क्या करता है कि एक यहाँ पे क्लिक करते ही आपका कोड जनरेट कर देता है, जो कि इसमें कोड लिखने की जरूरत नहीं होती है WordPress में। तो चलिए दोस्तों हम इसको इंस्टॉल करते हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए सिंपल इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एक इंटरफेस दिखेगा, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन दिख रहा है। तो सिंपली इस पे आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है कि अगर आप एस एस एल सर्टिफिकेट खरीद रखे हैं तो आपको यहाँ से H T T P S करना है, नहीं खरीद रखे हैं तो एच टी टी पी कर देना है। अगर बढ़िया है अगर आप एस एस एल खरीद के रखे हुए तो ठीक है। अगर आप पहली बार इंस्टॉल कर रहे हैं सी पैनल में तो यहाँ पे आपको डायरेक्टरी नहीं देना है। अगर आप अगर पहले से इंस्टॉल कर रखे हैं तो मैं तो ये पहले से इंस्टॉल कर रखा हूँ, तो मैं ये डेमो पर्पज के लिए आपको दिखाने के लिए, क्योंकि पहले से मेरा इंस्टॉल है तो मैं एक फोल्डर ये क्रिएट कर रहा हूँ, इसके अंदर हम इंस्टॉल करूँगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि सिंपली आप जिसको भी blog है या जो बिजनेस के Website से उसका आप यहाँ पे नाम देंगे, यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन देंगे और एडमिन पैनल के लिए यहाँ पे आपका एक यूजर नेम देंगे, पासवर्ड देंगे, यहाँ पे ईमेल देंगे और सिंपली उसके बाद कुछ नहीं करना है, नीचे आना है और इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। कुछ यहाँ पे समय लगेंगे इंस्टॉल होने में, क्योंकि ये अपन जनरेट हो रहा है, धीरे धीरे इंस्टॉल हो रहा है। आपके इंटरनेट की स्पीड पे ये डिपेंड करेगा कि कितने टाइम लेते हैं। हंड्रेड परसेंट तक जाएगी, इंस्टॉल होगी और पूरी के पूरी कोड आपके सी पैनल पे आपकी इंस्टॉल हो जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मेरा इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसा कि आप यहाँ पे दो लिंक देख रहे हैं, जैसा कि ये आपकी ये वेबसाइट्स की है जहाँ पे आपने WordPress को इंस्टॉल करी है, और जो दूसरा लिंक है एक एडमिन क्या है जहाँ से आप अपने वेबसाइट्स को मैनेज करेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं जो हमने WordPress इंस्टॉल किया, जैसे सबसे पहले आप जो WordPress को इंस्टॉल करेंगे तो आपको इस तरह से दिखेगी, जो कि ये डिफ़ॉल्ट थीम्स WordPress में लगी होती है। और दूसरी जो लिंक है आपको ये एडमिन पैनल की है, जहां से आप अपने साइट्स को मैनेज कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके हम अगला वीडियो में भी लाएंगे पूरी वेबसाइट्स पे कि कैसे वेबसाइट्स बनाते हैं, कैसे पोस्ट करेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर Share कीजिए, और अगला वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आगे जब अपलोड होगा तो आप चैनल को मेरा Subscribe कर लीजिए ताकि वो अगला भी वीडियो मिल जाएगी। और इसी रिलेटेड बहुत सारी टेक चैनल के बहुत सारे सॉरी आपको वीडियो मिलेगी टेक रिलेटेड, जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगी। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।